कि मुझा कि अब फॉलाएकूं मैं मुखता रह्मत परिसेंट मुस्लिम जगी सब्सक्राइब से बोला हूँ आज जिस सक्सियत के बारे में हम आप से रूबरू करवाएंगे वह हैं जनाब कमाल जाफर साहब और सहर के जाने माने एक उकील हैं और वो आज से सोचिए पचास साल पहले इस प्रोफेशन में कैसे आए उन्होंने बीस्ट का एजूगेसिंग किये थे एमेस लो कॉलेज कटक से उकलात का पढ़ाई किये और उस वक जो है उकलात में बहुत कम लोग पास किया करते थे न्यूज जो है पेपर में आता था तो उसमें वो कामियाब किये फिर इस प्रोफेशन में आये उस वक जो है बहुत तरह के जोब मिलता था उस वक वो इस प्र हैं जो सोचते हैं कि हम लोग करेंगे प्रक्टिस सक्सेस होगी के नहीं यह उन से जो है सुनें कि कैसे कामियाब का राज क्या है उनसे नाजरे लिग नाजरी कराम इस वक्त हम मौझू हैं बालासुर के सबसे सिनियर एडवुकेट यानि वकील जनाब अल्हाज कमाल जफर सहाब के मकान में मौझू हैं और कमाल जफर सहब हमारे साथ मौझू है अज़ खुस। उनकी जो है जो काम है वो जो काम करते हैं जिस तरह वो एक्टिव रहते हैं वो तमाम तो आप जानते हैं लेकिन आज हम जानेंगे उनकी बेग्ग्राउंड के बारे में यानि उनकी जो है जो माजी है वो किस तरह रही उसके बारे में जानेंगे क्योंकि हर एक कामियाब शख्स किस तरह कामियाब बनता है ये जानना हम सबों के लिए जरूरी होता है आईए हम सिधा कमाल जफर साहब से पूछेंगे कि उनका बच्पन कैसा रहा उनकी पैदाइश कहा हुई उनका बच्पन कैसा रहा और ओ जो है अपनी तालिमी सफर कौन से स्कुल से शुवात किया आला तालिम कहां से हासल की ये तमाम बाते हम कमाल जफर से जानेंगे कमाल साहब आपका इस्तिक्बाल है अपना तर्जमान में असल में एक मिशन मुस्लिम ओल्फर सुसाइटी कि जो अभी नए सदर बने है जनाब मुक्तार साहब उनका ये सोच रहा कि बालश्वर में बहुत सारे ऐसे सक्सियत हैं जिनको हम सब तो ऐसे ही जानते है उपर से उनके बिग्ग्राउंड के बारे में उनकी माजी के बारे में जानना जरूरी है कि आप कैसे कहां से और कैसे काबिल बने और कैसे आपको काबिले जो सक्सियत माना गया क्यूं माना गया तो इस सोच को लेके मुक्तार साहब ने मश्वरा किया था तो उसके बात में हमने एक कदम उठाया कि हर एक काम्याब सक्स के बारे में हम अपने नाजरीन को दर्सक को बताएंगे सबसे पहले जानेंगे कि आपकी पैदाइश कौन से गाउं में हुआ या कौन से शहर में या फिर पैदाइश के बात में आपकी जो शुरुवाती तालीम कौन सी स्कूल में रही उसके बात में आप जो है आला तालिम कहां से हासिल किये ये तमाम थोड़ी वो जानकारी हमारे दर्सक को सबसे पहले मैं आपका शुक्री आदा करता हूँ अजीम साथ और मुखतार साथ पर भी शुक्री आदा करता हूँ कि वो मेरे जैसे सक्षियत को चुने पहला मरतवा कि मेरे बारे में कुछ जानकारी हासिल करने के लिए सबसे पहला बात तो यह है देखिए कि मेरी पैदाई जो है कटक में दर्गाबादार में पैदा हुआ हूँ बस वहां से मने हमारी शुरुवात हुई और वालिश साहब जो थे वो पतना इंट सिटी से में फाजिल करके इंग्लिश में में आये करके पास करके आके वह वहां पे गौर्वर्मेंट इसकूल में कटक में रहे फिर वहां से वह ट्रांसफर होके आए बाले सर में बाले सर से फिर यहां से ट्रांसफर होके गाए संबलपूर में संबलपूर से 1968 में रिटायर करके य होगा हमार हमार चबा के नहीं पे पर ऐस això मेरे और बाप दादा मेरे चचा और कि शुरू किया metric तक का हूंपर metric पास करने बाद में गंगधार महर बाइट लिया go to сjekt सफ कर बाइट को तो questions किया कि में नौकरी मिल सब बहुत हला करने करने वहां बहुत बैट पाया बहुत बी-ध्र वान बाइट करने का Megal तो वाली साहब मुझे मैंने आके मश्वरा दिये के देखो तुम एक काम करो तुम लॉग करो लॉग में तो सब बच्चे मिल जाता है एडमिशन हो रहा तुम लॉग करना शुरू कर दो इधर में अर मत सोचो तो मैं उहां से मैं चला गया लॉग करने के लिए कहां आपका फ तो मतलब सिदा सिदा आप ये जो है आप मदसुदन जो कॉलेज है जो मैंने लॉग कॉलेज है उससे आपने वकिलाती की पढ़ाई की लेकिन जिस तरह आप की शुरुआती दौर थी लगबक कपकी होगी आपकी मतलब 25 जानना चाहेंगे क्योंके दरसक ये भी जानना चाह है आपकी जो है चाल चलन ऊड़ बैड में कहीं पर बुड़ापा नजर नहीं आता तो हमारे दरसक जरूर जानना चाहेंगे कि आपकी पैदाईशी जो तारीख है वो कब है क्योंकि उस वक्त आप तक आप फिट कैसे हैं मेरी पैदाईश का तारीख होता है 10th October 1945 1945 उसके बा में 67 अपिर वहां से में toolkit थाट डिव जन लिया इसे थाट डिव जन लिया बी ऐसी फिजिक्स ऑनौर के साथ मैं सेकंड डिवजन पाया उसके बाद में लाउ कॉलेज में जब गया है तो फर्स्ट यर जो है मेरा थाट डिव जन भौ पास ज़्ट पाधा और इंटर लो जो मैं सिक्स्ट पोजिशन रखा रहा है। माशालला बहुत बड़ी बात है। लेकिन अगिल साब आप बता रहे थे कि आपको आपने नौकरी उस वक्त के दोर में नौकरी भी तलास की थी लेकिन नौकरी साब महरूम रहे। लेकिन जैसा कि माना जाता है आप आजादी से पहले आपने कहा 1945 में आपकी पैदाइस यानि नाजरीन मतलब ये डेट बड़ जाने के बाद तो मैं भी चौक गया हूँ कि 1945 यानि आजादी से कबल जब हिंदुस्तान आजाद नहीं हुआ था अंग्रेजों के कबजे में था तब कमाल जफर साब की पैदाइस हुई और लगब 75 से ज्यादा हो गया हूँ तो लेकिन एक बात यहां पर खुलके आप मैं दर्सक को बताना चाहिए उस वक्त कहा जाता था कि नौकरी बहुत आसान थी लोगों को मिल जाते थी उसके बावज़ुद आपको नौकरी मिलने से क्यों रहे गया या तो नाम के वज़ा से या लक रासी रत्न ग्राहकंक पाईं सुभा खबर प्रथम थर पाईं बाले सर्थ सहरा र कचेरी रोड रे खली छी रासी रत्न र अत्याधुनिक शरूम एमडी जेंस एई स्वरूम्रे बिभिन प्रकार रासी रत्न जथा एक मुखी रुद्राख्य, पर्ज मुखी रुद्राख्य, अर्ष्ट मुखी रुद्राख्य, चोवद मुखी रुद्राख्य, स्री जंत्र, नबग्रह जंत्र, बगणा मुखी जंत्र सह बिभिन स्टोन मान बिक्री ह यल्लो सेफार, पान्ना, मती, मुन्स्टन, गोमेद, रुबी, ब्लू मुन्स समेत, सिक्रुति प्राप्त रासिरत्नमध्य एठारे उपलब्द हेऊची। एहा छडा एठारे ज्योतिसो परामर्ष केंद्र रो सुबिधामध्य रोईची। ग्राहकमाने निजनीज समस्यार समाधान पाईँ, ज्योतिसोंका सहब परामर्ष करी आवसक्य रासिरत्नमध्य पारिवे। निजनीज पसंदर रासिरत्नमध्य आजी ही आसंतु, M.D. James, कोचेरी रड, बालेसर। मोबाइल 9853-215782, 88955-88477 देखिए, मैं यहां तक के मैं नौकरी के लिए जो एक्साइज डिपार्टमेंट जो कनिष्टबल होते हैं, हाँ पहन पहन के, उसके लिए मैं एपलाई किया था। मेरा मने राइटिंग और बोलने का पावर बहुत ज्यादा था। मैं राइफल चलाने में भी रखा, हाईजम में भी रखा, लेकिन यह सब बावजूद भी मुझे कॉनेस्टबल का नौकरी मिलानी। फिर वहां से मने जो आपका हेल्थ सेंटर हैं, बालासुर डिस्ट्रिक का हेल्थ सेंटर हैं, उसमें मने क्लर्क का पोजिशन के लिए निकला तो मैं उसमें भी एपलाई किया। वहां पर भी मने सब राइटिंग और मेरा भायवास हो और अवारा सब टीक होता लेकिन मुझे बैक्ग्राउंड मुझे मिलानी कुछ। मैं कहीं से अगर जब कहीं से, मैं अपने जोर से चाहता था कि अपनी बल्बूते के जोर से मैं जैसा पाऊ हूँ जैसा मैं नौकरी, वह चीज़ मैं कर सका नहीं, उसमें कामियाब हो सका नहीं, और किसी का सिफारिश लेके आने से तभी मैं कामियाब हो रहा था। तो जैसा कि अभी भी माना जाता है कि सरकारी नौकरी के लिए सिफारिश की जरूरत होती है आप भी क्या मान रहे हैं कि हाँ सिफारिश की जरूरत होती है सरकारी नौकरी के लिए क्या काबिलियत इस पर भारी पड़ा है ने काबलियत भी देखिए मैंने काबलियत देखा जा उसके साथ साथ शिफारिस भी देखा जाता है जरूरत गिर जाती है बहुत अहम जानकारी के इतने पड़ लिखने के बाद भी शिफारिस की जरूरत पड़ती है सरकारी नौकरी पाने के लिए लेकिन कमाल साहब जो है आपका जो बच्पन में जो गाइड आपके वालिस तो क्या कहेंगे वालिश साफ किस तरह आपके जिरे निकराने करते हैं? यह जो देखिए मैं जो अब लॉग मने किया तो मेरे वालिश साफ कहीं मैं दिमाग से वह तो यह चाहते थे कि मैं लॉयर बनूँ वलकर जब बच्पना जो है मैं बिलकुल बने खेल कुद में गुदार दिया आप सोच लिए इसी से कि मैं थाट डिविजन थाट डिविजन थाट डिविजन फिर सेकेंड डिविजन फिर एदम जाके दम फाइनल लौ में शिक्स पोजिशन रखाए तो इसका मतलब क्या है कि मैं य जाएगा उसलिए मने वक्त जो बच्पन का जो वक्त गुद्रा जवानी को भी जो मने अप्टू मने बियसी केरियर तक का मैं पढ़ही में कभी भी मने ध्यान ठीक से दिया नहीं सिवाए मने लौ के वाकिल साफ इस वक्त हमें जो जानकारी है कि आप बालशोर के अगर कहा जाया तो अकलियती तबकि में जो है मसल्मानों के दर्मियां जो है आपका जो नाम एड्वोकेट के लिस्ट में सबसे अवल नंबर पे आता है और आप ही एक ऐसे एड्वोकेट हैं जो अपने जुनियर जो है 15-20 जुनियर को रखकर जो है आप काम करवाते हैं और उनसका जो है घर आपके वज़ा से चलता है ये एक ऐसा बच्च बच्च जो बच्पना जो जिसका गुजरा जो पढ़ाई में बिलकुल दिल चस्पी जिससा आपने बताया कि दिल चस्पी नहीं रखते था और पिर लो में आपने सब कुछ ये किया एक्टिप किया और लोग के ब हैं कि एड़ुकेट तो है सबसे बड़ा जूटा होता है और ये जूटा पेशा जो है बिलकुल अपनाने नहीं चाहते हैं या तो फिर ऐसा होता है कि बोलते हैं कि वकिलों को गाली पढ़ती है वकिलाती करना नहीं है और कुछ ऐसा भी बोलते हैं कि वकिल पढ़के पास करता हूँ, क्या करूँ हूँ आगे जाके, ये दिल में उसके दिमाग से हटा दे, कभी वो अपने आपको कमतर मत समझे, मेरा बस सिर्फ कहना एतनी है, कि वो अपने आपको कभी भी कमतर नहीं समझे, ठीक है, ठीक है, जब बढ़ते बढ़ते चलो, और मने दिल में सिंसियरिटी है, ओनेस्टी है, तो तुम जरूर कोई भी लाइन पकड़ो, सिंसियरिटी और ओनेस्टी रहेगा, तो तुम जरूर कामियाब होगे, मैं इसको दावा के साथ बोता हूँ, और कोई भी काम में, तुम यानि बिजनेस में जाओ, डॉक्ट्री लाइन में जाओ इंजिनिंग लाइन में जाओ, कोई पढ़ाई करते हो, कोई भी प्रोफेसिनल लाइन में, जहां पर भी ये चीज दोनों चीज को रखना पड़ेगा, सिंसेरिटी, ऑनेस्टी, और मैंने महनत भी, दोनों ये तीन चीज आगे, जब मिल जाए एक साथ में, वो बच्चा, यनि हवा नो उड़ते चलेगा, वो जमीन से फिर हवा में चला जाएगा, वो मैंने, जब वो साइकल चला रहा तो बाई प्लेन भी चड़ना सीख जाएग क्या करेंगे वकिल आती पड़के, और लोगों को इनसाब दिलाने के बजाए हम खुद खाने तक नहीं पाएंगे, ऐसे सोच ऐसा चिंताधारा आ जाता है, लेकिन वकिल साब कहना है, अगर आप के अंदर काबिलियत है, आप अपने आपको छोटा ना समझे, आगे बढ़ बाला सौर जिला में बच्चियों को दिली तालिम सारास्ता करवाने के लिए धंकी कोई तालिमी इदारा यानी लेडिस मदरसा नहीं था, लेकिन खुशी की बात यह है के, हज़र्द मौलाना खुश्तर रजा कादरी की पूर जोशिसों से, रमना के बगलपूर में, एक ज जबरदस लेडिस मदरसा अलजामियत अलबनात आईशत ताहरा के नाम से कायम किया जा चुका है, जहां दिनी तालिम के साथ बच्चियों को अस्री तालिम से भी आरास्ता करवाया जाएगा, लहाज़ा इस इदारा को मजबूती बखशने के लिए आप सब भी अपना गये अकाउन नमबर, फोन पे और गुगल पे नमबर पर रुपए भेज सकते हैं जाने दिल के वकिल सही अपड़ आप सब जानते हैं, बालशर्माले जानते हैं कि आपने बलबोते पे जो है वकिलाती की जिस तरह आप आप भी बता रहुत हैं अकिलाती करने के बात आप जो है बालशर्में सब कुछ किया, आपने मकान, यूं कह लिया जाए कि आपके पास दो-दो कारे हैं, मगर मैं उस जिक्र करना नहीं चाहता, नाजरीन सब जानते हैं, मगर यही हमारा असल वज़ा है कि आपके हवेली और आपके गाड़ी, कार, बंगला के बारे में इसलिए जिक्र करना चाहते हैं, कि नई नसले जो है, यह जाने कि आप उकिलाती करकी इस तरह भी कर सकते हैं, तो आपने क्या कहेंगे इस बारे में, मेरा जब उकिलाती शुरू हुआ, तो मेरे पास मैं एक पुराना साइकल था, और उसमें एक पठा बास्केटल लगा के रखा था, और उसमें मैं अपना फाइल ओवरा रखता था, और जाता था मैंने कचेरी, जाके वहां पर उकिला हासिल करूँ गा, मैं जब बिल्डिंग मेरे अछपपर का मकान था, मैं B.H.C. तक का, मैं जासा नहीं, जानता नहीं था, वो लाल्टन में लेके पढ़ता था, दीब जना के माने पढ़ा करता था, और जबी मैंने, वाल्दा जो है, वो मेरे हमेसा मैंने खियल रखती थी, मैं रात के बारा एक बज़े दो बज़े तक का पढ़ने घड़ी मैं जब नीम के अर्गोस में आया जाता था तो वालदा बोलती है तुम बेटा जाके सो जाओ मैं बोला नहीं मैं सोँगा नी तो फिर बोलती है ठीक है मैं जरा चाय बना के लाके देती हूँ उस वक्त तक का वो जाके रहती है थी मैं जब तक नी सोँगा मेरी वालदा जाकती रहती है थी वो मैं सोने के बाद में ही वालदा सोती थी मेरे तमाम मने जतने पैरेंट्स हैं मैं उन लोग को कहता हूँ अगर जब आप अपने बच्चों को गर जब दूर्स करना चाहेंगे तो कर सकते हैं आप उनका भी मने उसमें हिस्सदारी जरूरी है बिल्कुल मने बच्चों को उपर में तवज्जा दें मेरे बच्चा क्या करता है नहीं करता है उसका क्या तकलिफ है उसको दूर करने का कोशिस करें उसका होसला अभजा ही करने का कोशिस करें वो अगर जब यह जो थोड़ा बहुत भी करता तो उसको बढ़ा चाड़ा कि उसके माबाप पेश करें कर ता कि वो उसके दिल मैं और भी होसला बढ़ते बाते चला जाए। ये चीज़ मेरे वालदा के अंदर में, मेरे वालिद के अंदर में था, वो सब चीज़ बेनी मुझे याद आने से मुझे मने रोनी आता है, और मैंने वो सब मेरे बाप बाप मुझे याद आते हैं और उन्हीं लोग के वज़ा से आज मैं अल्ला के फदल से उनके दुआउं के बदूलत आज मैं यह तका पहुंचा हूँ मेरा है जब भी मैं कचेरी जाता बेगर वाली साहब के अजाज़त के मैं कभी गया नियास तक है उनकी इंतिकाल तक जाता था तो मैं अब उसके बाद में फिर क्या हुआ मैंने इंतिकाल के बाद में मैं वही दरगा मैदान के रस्ते जाता था उनको सलाम करके चला जाता था कुछ बचेगा नहीं और माबाप को भी इस बात का प्रद्धियान देनी कि जरूरत है कि बच्चों को किस तरह गाइड करनी की ज contracts को वकिल साँ जस तरह बता रहें कि बहुत माप का बहुत आहम भूमी का माबाप का भी होता है जो तर्वीरत रूर अगर दूस्त हो तो बच्छा इस तरह कमाल जफर साहब के तरह लाइक बन सकता है यह बहुत बड़ी बात है लेकिन यहां पे हमारे दर्सक को ये बताना चाहूँगा कि आपने खुद्दाम लुज्जाज कमेटी तश्कील दी वाला शोर में उसके बात में आप मुस्लिम उल्फर सुसाइटी में भी आप अभी इस वक्त नहीं है लेकिन क्यों नहीं है इतला है कि अभी मुक्तार भाई उसके सदर बने हैं कि एलेक्शन तो होना चाहिए हर कमेटी में एलेक्शन के बात में आप जिसाज सेकर्टरी थे तो अभी फिलाल सेकर्टरी हमारे अयूप सहाफ है शेक अयूप सहाफ है जिनको हम लोग शिबू भाई के नाम से भी जानते है तो शेक अयूप सहाफ सेकर्टरी हैं और मुक्तार भाई जो है सदर है आपकी दूरी आप हमारे क्या आप मतलब फिसे जुड़ने का अरादा रखते है मुस्लिम वेलफार सोसाइटी का बानी होता हूँ मैं हमेसा उसका तारीब करें गाना और तो बहुत अश्या आप अच्छे अदास है चल रहा है उसको मने बढ़ावा देना चाहिए मुस्लिम वेलफार सोसाइटी गाए जो हमारे मुक्तार अदिन साब जो है राजा मिया वो तो इतने अच्छे बड़े अच्छे सक्सियत है जो भी एक इंस्टिशूशन बना जाए कोई भी सोसाइडी बना जाए अगर जब वो कुछ कर रहा है तो उसका होसला होदाई कीजिए उसका पैर पकड़के मत तानिये तो मेरा जो है मैं आपको क्या बतला हूँ मुझे क् मतलब हो सकता है कि आप बीजी सीडूल में हो लेकिन कहने का मतलब होता है सीधा सीधा ये मैं जाना चाहता हूँ कि मुस्लिम मुलफायर सोसाइटी इस वक्त जो काम कर रहे है उस आपकी सरपरिस्ती रहेगी तो बिलकुल ही जो फिलहाल जो अभी मैंने जो सोसाइटी चल र हज के हाजीरों के लिए जो मने यह होता है सालाना जल्सा होता है उनको भेजने के लिए तो उस लिहाज से उनको भेजने के लिए हम लोग यानि सब कुछ इंतिजाम करते हैं उनको तवायर देते हैं उनको उनको होसला अवजाई करते हैं ताकि वह हज करके आएं और यहां दिल वाले हैं और बहुत मैंने उनी सबों के वज़ा से मैंने आज ये कोचिंग सेंटर खुदामुल हुजाज कोमेटी ये सब सब चल रहा है और जो गरीबों मैंने और लड़कियों का शादी हो और करना उसमें भी हम लोग हिस्तेदारी रखते हैं ये सब में भी राजा मिय हम लोग के साथ हैं हमेजा राजन ये हम लोग के साथ हो उए हमारा सब कुछ यह ने कुदामुल हुजाज कोमेटी के तमाम कारकून जो होता है मने इस contre रेन हम लोग तो एक्टिबीटीज है इस बड़ी बात है लेका हमारे हमने सیکरेटरी होता है इनतखाब अलिक्ताइज, हाजी मौहिन इसलम, हाजी जमाल-तौसाप, एफ सब जतने हाजी हो रहा हैं, सब कर साथ हैं, तमाम हाजी सब हैं इसमें, और अच्छे-चह सक्छिस्छाथित हैं, जो निल लगा के काम करते हैं, जिसके वज़ा से माने जो 2019 कमिशनर है, है वह हम लोग का एक्टिविडिस को देख के वो बोले कि आप लोग जरूर कीजे और आप लोग को बताना चाहता हूं कि जो यह जो फ्री कोचिंग सेंटर है चार जगा कायम किये थे कमिशनर साथ सब जगा फैलियोर हो गया सिर्फ बाला सूर में चल रहा है और बाला सूर मे बास से लेकर अब तक जो है उसमें उसको जो है लोगों तक पहुंचाने में उसकी जो है खबर हो और उसकी जो है जानकारी पहुंचाने में तर्जमान की एहम भूमी का रही तर्जमान के बारे में बहुत यह तो हमेसा मैंने हम लोग के जतने एक्टिविटी जतना होता है सबों में तर्जमान रहता है वो तर्जमान चैनल या उसके साथ में और दूसरे दूसरे चैनल लेकिन ये वो चैनल हमेंसा काम करते रहते हैं माशाला होसला अर्वजाई करते रहते हैं जिसके वज़ाद से हम लोग बहुत खुश हैं ये चैनल से और उमीद करते हैं कि ये चैनल और भी तरकी करें